आप ये बात मिर्भी कोकर उठाते हैं यह हम सब जानते हैं कि आपको कितने थ्रेट्स मिले हैं उसके बावजूद आप इस बात को उठाते हैं और उससे पीछे नहीं जाते हैं मैं जानती हूँ कि कितनी सेक्योरिटी कवर में आपको आज भी रहना पड़ता है लेकिन इसके बावजूद आप बोलते हैं आपको पता है थ्रेट्स है और मेरे साथ आज माभारत में जो महमान जुड़ रहे हैं परिचाया आपसे करा दूँ मेरे साथ All India Anti-Terrorist Front के चैमेन MS बिट्टा साथ जुड़ रहे हैं स्क्रीन पर आप उन्हें देख सकते हैं मैं आप आप देख लीजिए मैं सुबा अख़वारों में पढ़ रहा था दिल्ली गुर्दवारा परबंदक कमेटी के रहे हुए प्रेजीडन वो कह रहे हैं कि अमरत पाल के ओपर गलत कारवाई हो रही है अगर हमने चंद लोगों ने वहां पर प्रोटेस्ट कर दिया उन लोगों के खलाव क्या हमारा मकसद पूरा हो गया दिल से आवाज उठे उस दिन भी बोला सा मैडम दिल से आवाज उठे बुरे हिंदोस्तान के हर गुर्दवारा साब के अंदर से प्रस को बुला करके यह कहा जाए कि हम इन खालस्तानियों के खलाव है तरंगे जंडे का अपमान करने वालों के खलाव है हम खालस्तान के खलाव हैं हम उखे नंगे पाकिस्तान से नहीं मिलना चाते इनकी गलतियों से चुरासी के दंगे हुए इनकी गल्तियों से ब्ली उस्टार उप्रेशन हुए, इनकी गल्तियों से सती हदार बेगुनाहों का कतलयाब हुआ, इनकी गल्तियों से हमारी पगडियों पे दाग लगे आज यूके के अंदर हमारे तरंगे जंडे का अपमान हो जाता है, दिली के लाल किला के अंदर पंज पूले तोर के छड़वा लेते हैं, जबानत में छड़वा लेते हैं, ये ये सुबूल का मैं पूछना करता हूँ, हमारी सिख कौम दूरूमों के लिए सजाई गई, बेहनों के सोहागों के रक्षा के लिए सजाई गई, ना कि किसी का कटलयाम करने के लिए, आज OBC के केमेल ने हैदराबाद के अंदर क्या बयान दिया, सिख कौम के ओपर क्या बयान दिया उन्होंने, कि सिख कौम ये हमारे कभी बूट पालिश करते थे, हाँ, सिख कौम बूट पालिश करती है, हिंदू का, मुसल्मान का, सिख का, इसाई का, जो हर्मंदर साब में मत्था डेकने आता स्विर्द दुखा के करती पर जिस तरीके से आज OBC का EMLN ने ज्वाब दिया हमारी पगड़ी पर दाग ने लगा कि हमारा खूञ ने खूला किटी गल्तिएों से इन लोगों की गल्तिओं से हमरसपाल जासे लोगों की जल्टियों थे आज ये फॉज क्यार करने लगे थे और हथियारों की फॉज और वर्दी वो पुराना शत्ती हदार लोगों का खून पीने के बाद अभी भी खून के प्या थे बिट्टा साथ आप हमेशा दोटूक बोलते हैं आज भी आपने वही कहा कि जब तिरंगे का लोगों के समर्थन में जो उतरते सबसे पहले तो इनका समर्थन बन करो और इनकी आवाजों पर अपनी आवाज बुलंद करने की बहुत जरूरत है जो नहीं कर रहा है वो सबसे बड़ा गुनेगार है यह आपने बिल्कुल टू दे पॉइंट बात कही है पिटा साथ अश्र कर देंगे जो इंदरा गाली का हुआ जी मैं बताओं पहले नुमा बक्षी साब की बात के लिए कर दूँ जिए बक्षी साब के बात कर रहे थे उन्होंने किसी पार्टी के ओपर कोई इल्जाम नहीं लगाया जो मैंने सुना अपने उपर मैं बोलू या बक्षी सा आया हमने सैंटर को जमयनार नीट राया हम भी इस संफ के लोगों के पास रोज जाते हैं रोज मिलते हैं भोन के जरिये आरा ड्रक्ड पर उसके लिए हम सबको एक होना होगा ना कि यह घाना होगा कि यहां है तो गुजराथ में कईव नहीं क्यों ऐसा है हिंदुस्तान एक है पंजाब गुजराद बिहार सब हम एक दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा अरे इतनी हिम्मत हो गई अमरस्पाल की क्या कहा था अमिशाजी ने इतना कहा था किसी पत्रकार को किसी ने सवाल पूछा हिंदोस्तान के हो मिनिस्टर को कि खालस्तान के मुद्दे के उपर तो हिंदोस्तान का हो मिनिस्टर चाहे बक्षी साब हो चाहे आप हो कोई भी हिंदोस्तान का व्यक्ति हो सच्चा वारती यही कहेगा रास्त एक है एक रहेगा खालस्तान ना कभी बना था ना बनेगा ये कहने का हक है और इसकी हिम्मत अमरस्पान की इसने ये कह दिया पहले इंद्रा गांदी मारी अब हम हमीशा को मार देंगे और कुछ और लोग ने कहा पहले इंद्रा गांदी मारी या पिट्टा को मार देंगे आपके लोग हमारी ज आड़ेगी कि हम उस वक्ट डरे बंबो गोलियों से कितने लोग चाहिदी किये? इनको बार बार कहता हूँ। फिर वहीं आओंगा पूरे हिंदुस्तान के पूरी दुनिया पे बैठे हुए शिक समाज जैसे पहले एक बहुत सुन्दर कुछ बाते कही बाहर बैठा हुआ भी बारती है उसकी आवाज क्यों ना उठे आपकी आवाज क्यों उठे उनकी आवाज क्यों ना उठे हर कोने से सिख समाज की आवाज क्यों ना उठे हर कुर्दवारे से सिक्समाज की अवाज न उठे गर में बंद करके कहना बड़ा सान है हम इनके साथ नहीं है हम मानने को ले त्यार नहीं है मैं फिर कहूँ मेरी भेन ना कोली की ना फौज की ना पुलिस की जरूरत पड़ेगी ना आपके चैनलों की जरूर पड़ेगी जिस तर दुनिया में बैठा हुआ आप तो बिटा साथ ये बात निर्भी कोकर उठाते हैं यह हम सब जानते हैं कि आपको कितने थ्रेट्स मिले हैं उसके बावजूद आप इस बात को उठाते हैं और उससे पीछे नहीं जाते हैं मैं जानती हूँ कि कितनी सेक्यूरिटी कवर में आपको आज भी रहना पड़ता है लेकिन इसके बावजूद आप बोलते हैं आपको पता है थ्रेट्स है बिटा साथ अगर इस खालिस्तान के नाम पर ये जो मोर्चा बंदी ये फोर्स बनाने की तैयारी भारत तोड़ने की तैयारी इस पर अगर नहीं बोलेंगे खालिस्तान पर समर्थन दिखाएंगे तो फिर अमरित्वाली पैदा होंगे और फिर उसको कम करकर राकेंगे ये दिखाएंगे के भाई कुछ बड़ा नहीं था क्या किया उसने मैं आपको बताओं मुझे समझ नहीं आती ना तो बक्षी साब ना एक बड़े सीनियर और लोग बोल खाम तो किई पार्टी के खलाफ कोई भी नहीं बोला मैंने तो सुना नहीं ना पोले ना मैं भूला हमें सुनने की एक हिमत होनी चाहिए हम एक होके पाकिस्तान को Airlie स्वे को बताये हम एक है भी पंजाब की आपन चाहिती के लिए हम रास्ता के लिए एक हैं दूसरी बात बताओं क्या मैने को गोली चलाई नाम था रेड टर्बन परकीट क्या था उसमें हिंदू मुस्लिम सिक्षाईयों के खून से बना तरंगा जिंडा चिटी निकर चिटी जर्शी चिटे बूर चिटी जुराबे और निकलते थे गाउं में और जो हमारे काफने में चुड़ता था अगले दन शहीद कर दिया जा जाएगी हम किसी पार्टी के खराप बोल रहे हैं क्या हम तो सबका सजोग दे रहे हैं हम तो कहते हैं अमन चांती हो पर यह समझना हम ऐसा क्यों बोले ना बंब गोलिया निए बंडरा वाला निए बंद करा पाया सामने बैठके हमको चुपकरा देंगे हमने के 47 नी आरे लगते रहें और कहें तरंगे जंडो का मान पूरे दूनीह में हमारा होता रहे हमारी पगड़ी पे दाग लगता रहे हम ऐसे बैठे वाप बैवा वा यह पहली बार मैंने देखा हम बोलत्EST क्यों हैं हम बोलिये हमने हर्पजन ममान जी का नाम लिया हमने मोधी जी का से लिया हमने सच बात कही हमने यह भी कहा ना हर 보cemos चाहता सि यर पिया ना हिन्दोस्तां परदान मंतरी चाहतें पंजाब की अमन चान्ति हराब हो श्वत मिलट कर का चाहतें अमन अमन थकी हो पर हमें he con के वक्त बरदाज का मादा रखना चाहिए हर बात पर टोकना यह अच्छी बातira हमें बताए आप के सामरें मेरी बैद बैठी हमने किसी कि factय था वह बोला मत ऐसा मत गलत काम कीदिये किसी को गुत्था मत दलाई हम आपके सात हैं हम अमन शांती के पुजारी हैं हम फिर अपना खून देने के लिए त्यार हैं हम गंडी राजनिती नहीं करते पर तरंगे जंडे का अपमान जब यूके के अंदर होता है जब धिली के 26 जनवरी में होता है जब अर्टेलिया के कैनेडा में हमारे तरंगे जंडे को रोला जाता है कश्मीर में अचानक घंडे करांगे कहां से आगए आगे वहां पर कैनेडा में कैसे जो नेता है वो अचानक सोशिल मीडिया पर एक्टिव हो गए कि देखें पंजाब में क्या हो रहा है क्या हो रहा है पंजाब में बिल्कुल सही हो रहा है पंजाब में एक क्राकडाउन पहले होना चाहिए था पंजाब में एक क्राकडाउन जरूरी है हम फिर से पंजाब में वो समय नहीं देख सकते हैं